मुझा आप प्रोग्राम देख रहे हैं ब्रास्टेक्स और मैं हूँ आपकी होस्ट मारुख पुरेशी हमारे साथ ब्रास्टेक्स की लास्ट एपिसोड जो आपने मुलाहिज़ा की वो थी CIA Threats to Pakistan Part 5 और आज हम आपके सामने लेकर आए हैं CIA Threats CIA and in fact Raw Threats to Pakistan Part 6 मजीद कुछ भी बात करने से पहले हम जाना साथ हैं कि जैड साथ साथ से के जैड साथ लास्ट प्रोग्राम में हमने बात की CIA के हवाले से इस दफ़ा CIA और Raw के करदार के हवाले से स्पेसिफिकली कहा आपने कि हम गुफ्तगू करेंगे तो प्रीज आप बात शुरू की जैसे देखिए मारुख ये बात हम बड़ी कैटेगॉरिकली कह रहे हैं कह चुके हैं कि अफगानिस्तान को बन्याब बनाकर अमारिकन नेटो और इंडियन अबजेक्टिव्स इस पूरे खिते के लिए इनतहाई खतरनाक है अमारिकल्स जो अफगानिस्तान में दाखिल हुए है उनका मकस्द सिर्फ अफगानिस्तान पर अबजा करना या अफगानिस्तान से सो कॉल तालिबान की हकूमत को खतम करना नहीं था अफगानिस्तान उनके लिए एक बेसेरिया की हैसियत रखता थै अगर आप अफगानिस्तान के जोग्राफिय को देखिए तो ये मुल्क चारों तरफ से मुसल्मान मुमालिक में घिरा हुआ है एक तरफ एशिया वस्ती है, सेंट्रिल एशिया है रिरान है पर पाकिस्तान है और पिर चाइना का भी मुसल्मान खिता सिंक्याँ का वो खिता जहां की है मुसल्मान Whitell मेर अबस्ते है अल् Mister ने जिजब ये बात कही थी कर एशिया का दिल अफगानिस्तान है और अगर अफगानिस्तान में फसाद होगा ता पूरे अशिया में फसाद होगा और अफगानिस्तान में सुकून और इनान होगा ता पूरे अशिया में अमन होगा ये बात उनकी गेरमामूली जहनी फिरासत की एक अकासी है अमेरिकन्स और नेटों ने अफगानिस्तान को इसलिए चूज किया था कि यहाँ बन्याद बनाकर कमस कम तीम बड़े मुसल्मान मुलकों के खिलाफ यह बगावतें बर्पा कर सकते हैं, साधशें कर सकते हैं और इन मुमालिक के खास तोर पर इरान और पाकिस्तान के एक्मी पोटेंशल के खिलाफ काम करने के लिए इनको मौका और बेस मिलता है यहाँ अब आप यह देखिए कि एरान में बगावत बर्पा हो रही है, एरान के अंदर एक सियसी तसादम, फसाद, सिविल, डिसोबीडियंस, मुव्मेंट, प्रोटेस, अन्रेस्ट है, जिसमें क्लियर बात कंफर्म्ड है, यह बात कि इसके अंदर ब्रिटिश और अमारिकन इसेट्स शामिल हैं इस फसाद को बर्पा करने में, यह अफगानिस्तान से एक तरफ जो सरद लगती है, दूसरी तरफ चाइना में, सिंक्यान के प्रोविंस में अमारिकन ने बगावत बर्पा कराई है, और एक खुरेश फसाद और तसादम उल्री शुरू हो चुके हैं चाइना के खिलाफ, इस बात को हम बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि बदखशान के सुबे में, इंडियन्स और अमारिकन्स ने बहुत अरसे से बेस कैम्स लगाए वे थे, जहां ये चाइना के मुस्लमानों को वर्गला कर, चीन के खिलाफ भड़का कर एक जंग बर्पा क करना चाहते हैं, ताकि एक तरफ इस से चीन और मुसलमान दुनिया के तालुकात खराब होंगे, और दूसरी तरफ चीन की अंडर बैली, सौफ बैली जो उनकी है, जियां के प्रॉविंस में, यहां बगावतें बर्पा कराकर ये चीन के गिर्ध हिसार अपना लगाना चाह में हैं, इस अमेरेकन और इंडियन प्रिजन्स की वज़ँ से कि जो Here Weis, उनके पर्पा की हुई है इस В decíabit, फग में, पाकिस्तान के रहां के पाकिस्तान इनका खराफ था, वो यह कि पाकिस्टान वाहिद इसλάमी न्यूक्लियर रियास्त है, पाकिस्तान के एřिमी ह कोशिश की उस वक्त की हकूमत को इस्तिमाल करते हुए पाकिस्तान के अंदर अपने एसेट्स को इस तरह पहला दिया कि बाद में जब अबामा डॉक्टरिन आई तो उसने अपने पूरी फिलासफी तब्दील की पाकिस्तान को एलाई से हटा कर एक हॉस्टाइल एक प्रिश्मन मुल्क तसवर किया और एफपैक डॉक्टरिन जो इन किया है अफगानिस्तान और पाकिस्तान जिसके तहट अब American Special Forces और American Army और CIA अफगानिस्तान और पाकिस्तान में इस तरह आपरेट करेंगे जिस तरह पाकिस्तान भी एक होस्टाइल मुल्क है F-PAC का मतलब यही है कि पाकिस्तान अब L.I. नहीं है तेटर आफ आपरेशन है इस सारी सुरते हाल में जो सबसे बड़ा इंडियन, इसराइली और American CIA ये एसेट था वैतल्ला मिसूद और तहरी के तालिबान इसको इनोंने पाला इसलिए था तैयार इसलिए किया था कि इसके जरीए पाकिस्तान में इस तदर फसाद बरपा किया जाए कि जब पाकिस्तानी आम फोर्से और सेक्यूरिटी फोर्से इनके खिलाफ कारवाई करें और खुदकुश हमले हों और मुल्क में इंतिशार पहले तो दुनिया को ये तास्र दिया जा सके कि पाकिस्तान के एट्मी हत्यार अब दुश्मनों के हाथ में जाने वाले है पाकिस्तान एक फेल्ड स्टेट है डिस्फंक्शनल स्टेट है पाकिस्तान एक फेलिंग रियासत है लहाज़ा अब दुनिया को और यूनाटिड नेशन्स को एक रेसलूशन पास करके पाकिस्तान में अपनी फौजों को दाखिल कर देना चाहिए और इंडिया इसमें फुली सपोर्ट कर रहे है यह अबजेक्टिव इंडियन्स इस्राइली और अमेरिकन्स का कॉमन है यहाँ पर इस काम के लिए बैतला मैसूद को इन्होंने तयार किया था पिछले पांच साल से जो सवाप में वजीरिस्तान में ट्राइबल एरियाज में और पूरे पाकिस्तान में खुदकुश हमनों और कूरेजी की कैंपेइन थी अगर आप इसको रिलेट कीजिए ग्लोबल परसेप कर्मेंट तयार की जा रही थी हमारे खिलाफ मनमौन सिंग ये बयान एक गर माह पहले दे चुका है कि पाकिस्तान के एकमी हथियार देशित गर्दों के हाथ में जाने नहीं वाले जा चुके हैं यानि उसका अब ये प्रापगेंड़ा उन्होंने ये शुरू किया दूसरी कि रिदापार को प्रिमोड करते हैं अब वो कहां गाएब हो गया बाद में इंडियंग वो गया किस को पता लाश दरिया से निकली ना इंडियंग्या ने के किसें को इन्वेस्टिगE sounding कि हिया Arya किस ने किया मारा किसने अब मारा भी उसको दो we believe कि मारा विपिसको मार कर रहे हैं एक डिर्टी बॉम बनाने के लिए कि जो रेडियो एक्टिव माटिरियल लेकर बैतुला महसूद और देशतगर्दों और टेरिस्ट को दिया जाए ताकि ये पाकिस्तान और इस खिते में कहीं भी एक धमाका करें जिसमें रेडियो एक्टिविटी फैल जाए और को ये तासुद दिया जाएगा कि पाकिस्तान के एटमी हथियार देशतगर्दों के हाथ में जा चुके हैं और साथ साथ ये कनफर्म रिपोर्ट्स हैं ये बात बिल्कुल कनफर्म रिपोर्ट्स हैं कि इंडियन्स ने वैतुला महसूद को 20 मिलियन डॉलर दिये हैं इस बा दुफान के एक तुफान खड़ा कर दिया जाएगा कि पाकिस्तान के एटमी हथियार दुश्मनों के कबजे में चले गए हैं और पाकिस्तान के इन अगर ये क्योंके ये इन रियक्टर्ज में वैपन ग्रेट प्लोटोनियम तो नहीं है लेकिन इनके अंदर कमसकम नियुक इनका पता लग चुका है बैतुला महसूद चूंके अब वो घेरा जा चुका है बैतुला महसूद अब साउथ वजिस्तान में ट्रैप कर लिया गया है सवाथ में जो मार पड़ी है तालिबान को और मिलिटिन्स को इन लोगों के जितने लोगों की तदाद में जो अफराद तयार किये थे अल्ला के फदल से वो मारे जा चुका है या कैदी बना लिये गए इस सुरते हाल में अमेरिकन्स सियाईय और इंडियल्स अब पैनिक कर रहे हैं बैतुला महसूद घिरा जा चुका है हमने पिछले प्रोग्राम में ये ब लाके पे एट काब जहांपे हमारे स्टीजिक एसेट्स हैं वहाँ पर हम पर हम चारेगा की पाकिस्तान के एट्मी असासे दुश्मनों के हाथ में जा जाए इडिटी बाम या अगर अगर उस पे हमला भी कर देते हैं तो इतनी बड़ी खबर दुनिया में बनेगी के पाकि 1994 में जब इनके तैयारे आए थे पाक्सान पर हमला करने के लिए इसराइल के साथ इन्होंने का हुटा पर बामिंग का प्लान बनाया था उस वक्की हकोमत ने दो कैपिटल्स में पेगाम भेजे थे एक इसराइल से का गया था और एक दिली से का गया था कि वी डॉंट केर के अटैक किस तरफ से आता है अटैक दुनिया की कोई ताकत हमारे उपर करे जवाब हम इसराइल और इंडिया के खिलाफ देंगे आज हम ये बात बिलकुल वाज़ करते हैं हम वी डॉंट केर कि बैटला महसूद हमला करता है यहां पर इसराइली हमला करते हैं चुँके इसराइलियों ने भी ये मीडिया में बात आ चुकी है बात खुल गई है कि इसराइल एपसलूटली डमी रंस कर रहे हैं इस वक्त लाइव बांब्स के साथ इरान पर बामिंग करने के लिए मीडिया में ये आया है लेकिन टारगेट इरान नहीं है टारगेट पाकिस्तान है पाकिस्तान इज अवेपन स्टेट इरान अभी कई साल दूर है उससे इरान के पास अभी कैपिबिलिटी नहीं है हमारे पास है इस वक्त बैतुला महसूद एक तरफ है इंडियन, इस्राइली और अमेरिकन्स पूरी तरह एक नक्सस बनाकर पाकिस्तान को दुनिया में प्रपगेंडा कर रहा है, को दिप्लमेटिक प्रेशर बिल्ड कर रहा है, को जैसित गर्दों को हमारे खिलाफ लांच कर रहा है तोल फोकस इस पाकिस्तान नुक्लियर प्रोग्रम और रहा है, को जैसे एक बात और बताना चाहेंगे यहांपर, देखिये Americans के पास एक Special Secret Operations करने के लिए एक Command है, जिसको JSOC कहते है, Joint Special Operations Command यह पूरी दुनिया में, JSOC का का काम यह है, कि पूरी दुनिया में यह देशगर्दी करती है, हकूमतों के तख्ते उलटते हैं, दूसरे मुलकों में दाखिल होते हैं, वहां weapons of mass destruction, nuclear weapons को तलाश करके तबा करते हैं, assassination करते हैं, देशगर्द ग्रूपों के support करते हैं, fund करते हैं, जैसे हमने का हकूमतों के तख्ते उलटते हैं, वो तमाम काम के जो हुलब्रुक डॉक्टरिन के तहट इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ करने थे, हुलब्रुक डॉक्टरिन हम पहले discuss कर चुके हैं, जिस यूगसलाविया में जो डॉक्टरिन इन्होंने इस्तिमाल की परकरना कि फिनाइनशल फॉलसीज की वजह से जो बिलकुल आई एमफ की पॉलसीज इस वक्त इंपलिमेंट की जा रही है यह उसी हूल डॉक्रिंट का एक हिस्सा है. जेसॉक इस वक्त अफगानिस्तान के सूबह हिल्मन ने डिप्लाइ की गई है. अफगानिस्तान में ये अमेरिका की कमांड के तहर भी नहीं आते हैं इनके ओर्ड इतने सीक्रिट होते हैं इनका तमान काम सीक्रिट ऑपरेशन्स हैं कहीं इनकी डॉक्मेंटेशन नहीं होती कहीं रिकॉर्ड नहीं होता एक अमेरिकन जर्नलिस्ट ने पिछले दनों एक रिपोर्ट इस पे शाया की थी कि कई सालों से पूरी दुनिया में जेसॉक के डेथ स्कॉर्ड्स काम कर रहे हैं जो मुलकों में दाखिल होते हैं तो उस मुलक में अमरीकन सफिर को भी नहीं पता होता कि जेसॉक की टीम तो अंदर दाखिल होगे हैं नाइंबेसी को भी नहीं पता होता है ये जाते हैं आपरेशन्स करते हैं और निकल जाते हैं अब अगर हिल्मन में इन्होंने अपना बेस बनाया है तो हिल्मन के पास तो सिर्फ एरान और पाकिस्तान है जेसौक वहां क्या कर रहा है ये बात बिलकुल कन्फरॉंड है अन रिकॉर्ड है ये बात तो गूगल पे भी मिल जाती है कि एराक के वेपन्स आफ मैस डिस्रक्शन के नाम पे जेसौक टीम एराक पर हमला करने से पहले पूरे एराक में घूमके देशतगर्दी, तसादम, कियास, अनार्की, डेमुलेशन, एक्स्प्लोसिफ, सबोटाज और गतल गारत की मुवट्स बिल्ड कर चुकी है फिर एराक को बन्याद बनाकर जब इन्होंने कब्जा कर लिया तो ये एरान में अपने स्पेशल फोर्सेज जेसॉक के बेहिजते रहें कि जो अंदर जाके, इनके कमांडो जाके, एरान के अंदर बगावा तो देशतगर्दी बर्पा कर रहें और अब इन्होंने शिफ्ट के जिनको और ये साथ-साथ ये पाकिस्तान में कर रहें ये इराक से भी इरान में जा रहें, अफगानिस्तान से भी जा रहें और अफगानिस्तान से ये पाकिस्ताना भी आ रहें ये टिपिकल जेसॉक आपरेशन्स हैं कि जो बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी को जो सपोर्ट किया जा रहा है जो तहरीक तालबान को सपोर्ट किया जा रहा है ये भी कन्फर्म रेपोर्ट्स हैं कि अमारिकन मरीन्ज ने खफिया तोर पर मकरान को फ़िए इन्होंने टुप्स लेंड किये हैं तो नेटो की सप्लाइ लाइन जो पाकिस्तान से गुजर रही है वो रोक दी जाएंगी इसके लिए बलोटिस्तान इस एन एरिया ऑफ देर ग्रेट इंटरस्ट और यहां से यह जुन्दला भी क्रेट कर रहा है जो पाकिस्तान के रास्ते होता vagy जाता है और एरान से में देहशتगर्दी करता है जिसके लतीजे में इरान और पाकिस्तान के तालोकात खराब होते हैं इसी तरह बदाख्षान से यह देहशतगर्द भेज रहे हैं सिंकियांग में जो चाइनीज म सुख्रमानों को लड़ वारे है चाइनीज गर्मेंट से और लजाम ये दिया जा रहा है कि ये पाकिस्तनी है जो यहां से जाय रहा है है। ताकि चीन और पाकिस्तान के तालुकाफ कराप किये जा सके। ये तुमाम जे-सौ कापरेश्टन्स हैं। इस पूरे खेल को देख भी राएं, समझ भी गाएं एक्सपोज भी है इस वक्ट यख हिए यहें कि आप देखे यहें मुलक में सिराइकी सूबा की बात की जा रही है बलगस्तान को च्छोटा मजीब हुस्थो में टकसीम करने की बात की जा रही है का मकरां बेट लग कर दी जाए, बलूच बेट बेट और दे, पशटून बेट लग कर दे. अससे अब इनकी स्ट्राइटजी है? ये तमाम इनकी स्ट्राइटजी है हुल्ब्रोग डॉक्टरिन में. इस वक्त किसी सूर्ट में हमने ना पाकिस्तान के हमने सूबे छोटे करने ना हमने पाकिस्तान को इथनिक लाइन्स पे मज़ीद तोड़ना है या पश्टूनों को बलोचों को सिराइकी को सिंधियों को बलोचों को पर अलग नहीं करना है इस वक्त हमने इस वक्त पाकिसान की फेडरेशन को मजबूफ कर ला है इस वक्त है कि पाकिस्तान अपनी रिस्पॉंस स्ट्राइजी को डिवलप करें हम थ्रेट अनालेसिस कर चुके हैं हम को मालुम है इस बात पाला के फदल से कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान अपने आखरी दमों पे हैस्वा हर मुम्किन कोशिश करेंगे और कर रहे हैं बैतुल्ला महसूद हमारी गन्स की रेंज में है लेकिन ये इसको हर मुम्किन कोशिश कर रहे हैं हर किसम की टेक्नालोजी की सपोर्ट दे रहे हैं इसको बचाने के लिए और उनका ख्याल यह है कि इससे पहले कि ये एसेट इलिमिनेट हो जो असल मकस्द था इसको पैदा करने का कि पाकिस्तान के नुकलिर एसेट्स के खिलाफ शक पैदा किया जाए इस पर इसको डिपलॉय किया जाए ये हमारे नुकलिर एसेट्स पे जाएगा और हम अपना रिस्पॉंस बता चुके हैं इस वक्त पाकिस्तानी कौम को पाकिस्तानी कैबिनेट को पाकस्तानी पार्लिमेंट को, हमारे मीडिया को सीरियस होके इस बात को समझना चाहिए कि जेन्मिन सीरियस थ्रेट हमारे अत्राफ में ये बिल्ड करने की कोशिश कर रहे है बलुचिस्तान की इसेम्बली प्रैक्टिकली इनकॉम्पोटेंट इनकेपैसिटेटेड इसेम्बली है वहाँ का चीफ मिनिस्टर कोई काम डिलेवर नहीं कर रहा गवरनर ने हाथ उठा दिये हैं कि मैं इस इंसरजन्सी और दश्यदगर्दी को कंट्रोल नहीं कर सकता हूँ अमेरिकन जे सॉक ऐलिमेंट्स बलोचिस्तान में घूमते वे पकड़े गाएं ये पश्टून बनके टुप पगड़ी पहन के और पठान लिबास में देखने में पठान लगते हैं ये घूमते फिरते हैं बलोचिस्तान के अंदर और इनको लोकल BLA के सेपरिटेस एसेट्स उनको सपोर्ट कर रहे हैं और साथ साथ ये पाकिस्तान के अंदर इवन अप टू इसलामबाद ये बात हम आपको साफ बता रहे हैं कि इसलामबाद की पुलिस में बड़े लोग कॉम्परमाईज हो चुके हैं इसलामबाद में आप इवन लाइसन्स का वेपन लेके नहीं निकल सकते हैं और अमेरिकन्स यहां पर मुखतलिफ चेक पोस्ट पर पकड़े जाते हैं इनकी गाड़ियां जिनके अधर M14 और M16 होती हैं और वेपन्स के साथ बैठे होते हैं और इनको खुली अज़ाज़त होती है कि पूरे इसलामबाद में घूमते पुरे हैं ऐसे ऐसे लोग मौजूद हैं जिनका कोई record हमारे foreign office के पास, हमारी आम forces के पास नहीं है जो इनकी military cooperation के नाम पर आएं और embassies में मौजूद हैं अर्दू और सिंदी और local languages और पश्टो languages सीख रहे हैं यहां बैटकर वो किस operations के लिए हैं, किस कान को करने के लिए आएं दुनिया में इतनी बड़ी American embassy नहीं हैं, जितनी बड़ी Islamabad में बनी हुई हैं इनकी और अब इसके बाद ये कंधार में दुनिया की सबसे बड़ी American embassy बनाने जा रहे हैं ये इस खिते में तवील अरसे तक रहना चाहते हैं, इनका अबजेक्टिव ये है कि जब तक इरान को नियूट्रलाइज ना करें, इरान का नियूक्लियर पोटेंशल जब तक खतम ना करें, पाकिस्तान के नावजू बिल्ला हिस्से बखरे ना कर दें, और चाइना में दे उक्ती और मजबूरी कर, कि जरिये हमसे वो तालुकात रखवाए थे, और पार्लिमेंट, और गाव्मेंट, इस तक रहते हैं, रास्ता चोड़ दें, क्योंकि इस तरीके से अगर ये मामला चला, अगर ये अमेरिकन्द और C.I.A. के कहने पर मजीद सूबे बनाने की बात क किसी और मुल्क के सिफारतकारों को या किसी और मुल्क के लोगों को तो अजाज़त नहीं है, सिर्फ अमेर्यकन्स को क finances को क्यों है ये अजाज़त? अमेरिकन्स ये ना समझें कि अगर हकूमत में कुछ अलिमंट्स को वो खरीच चुके हैं तो पाकिस्तानी कौम को खरीद लिया उन्होंने ये जददार और गरतमन कौम अपने रिस्पॉंस डिवलप करना भी जानती है इनको भी देख रही है और रौ के जो तमाम अलिमंट्स पाकिस्तान में अपटरेट कर रहे हैं ये एक सिन में सबाद से आए वे रिफिजियूस के खिलाफ जो तहरीच कि छा रहे हैं जो लोग जो पाकिस्तान में कालबा अग ब品ब बनने के खिलाफ एक मज़ामत और तहरीक चलाते रहे हैं कि पाकिस्तान को भूका और पैसा मार दिया जाए पाकिस्तान में मुक्तलिफ सूबे तोड के मना दी जाए इस्वा कौमियत की बुनियाद के उपर और फिर पाकिस्तान में एक फिनाशल क्राशिस बरपा की जाए बिजली पानी और गयस को इतना महंगा कर दिया जाए कि हमारी इंडस्टरी हमारी एकॉनोमी हमारी अग्रिकल्चर तबाह को चली जाए ये मल्टिपल प्राउंट्स पर काम कर रहें मुख्तलिफ एक्सेस पर काम कर रहें ये वक्त है कि कौम का मीडिया قوم کے سیاستدان इसके दानेश वर इसकी आम फोर्सेस मतहिद हो यगज़ हो और इस बात को समझें कि पाकिस्तान के मफ़ाद में क्या काम है हमको अमेरिकन्स के साथ री निकोशेट करना है नेटो की सप्लाय लाइज बंग करनी पड़ेंगी पाकिस्तान से एनफ हमें एक मसल्मान पीस कीपिंग फोर्स हर हाल में रindruck करनी है मसल्मान पीस कीपिंग फोर्स ही इलाज है इस बात का के अमारिकन्स नेटो रो और जे-सौक का अफगान सबВाना जा जाए ताकि तमाम खिते के अलाकों में मलकों में चाना से लेकर इरान और पाकिस्तान तक देश्चतगर्दी खतम की जा सके कोई मुल्क सुकून से नहीं रहेगा अगर अफगानिस्तान में अमेरिकन्स और नेटो अपने जेसॉक के सीक्रिट कवर्ट आपरेशन के साथ मुल्कों में देश्चतगर्दी की कारवाईएं सपोर्ट करते रहें हमें इनकी तारीख भी मालूम है और इनकी आज की हरकतें भी अमेरिकन्स डरें उस वक्त से जब पाकिस्तान ये फैसला करेगा कि हम जिस तरह सोवेट यूनियन को हमने अफगानिस्तान में अब हम अमेरिकन फोर्स को दफन करने जाएंगे अमेरिकन्स मस् रियलाइज इस नाव अब ये पहला वाला वक्त नहीं है जब यह हमें ड्राद धंका के पाकिस्तान को मजबूर कर सकते थे हम इनकी एकॉनमी भी देख रहे हैं अमेरिकन एकॉनमी का हाल इस वक्त ये हो गया है कि सिर्फ अमेरिका में पिछले दो माँ में दस लाग से जाएद नौकरियां खतम हुई है पचास साथ हजार डॉलर कमाने वाला अमरीकी टेंट में रह रह रहा है इसलिए कि इसकी नौकरी चली गई तो घर कर्फ पर जो लिया तो उसकी तिस्ट दे सकता है ना गाड़ी के तिस्ट दे सकता है अमरीकन, मिडल क्लास अमरीकन टेंटों में रहने पर मजबूर हो गए ये महंगी जंग सस्टेन नहीं कर सकते इनके एकॉनमी घर पर तबाव जुकी है इनके पास अपॉल्टरनेट सप्लाइ लाइन नहीं है इनको भी पता है कि नहीं पाकिस्टान को डिस्टेबलाइज करने की कोशश की तो इनकी सप्लाइ बन कर दी जाएगी और अगर सप्लाइ बन कर दी गई तो ये चुहों की तरह मारे जाएंगे अफगानिस्टान में जिस तरह ये फसे हुए इस वक्त और अफगान तालिबान जलालदीन हकानियर गुलबदीन ह्कमतियाओ जिस तरह मजाहमत कर रहे हैं इनके साथ जिस तरह रेजिस्टन्स दे रहे हैं अमेरिकंड़ को अमेरिकंड़ को तारीफ सबक सीखना चाहिए कि अफगानिस्तान स्कॉल قوم अपना बदला ले तुमसे You have done enough of us तुम्हारी दोस्ती भी हमारे लिए बुरी है तुम्हारी दुश्मनी तो अलहमदुल्ला वो अमान और डिग्निटी के साथ फेस करेंगे लेकिन तुम्हारी दोस्ती हमें नहीं चाहिए कि तुम खेयनत करते हो पुष्ट में खंजर देते हो तुम किसी के दोस्त नहीं हो तुम अपने भी दोस्त नहीं हो क्यों अपनी قوم का भी तबावर बाद तुमने कराया अल्ला के फदल से पाकिस्तान स्टेबल है अब हमने छोटा नहीं होना अब हमने बड़ा होना है इंडियन्स को भी हम वार्निंग देते हैं इस बात की कि तुमारे अंदर जो फ्रेक्चेज़ हैं तामिल नाडो से लेकर नेक्सलाइट्स, माउस्ट, नॉर्थीस, सिक, कश्मीरीज अगर हमने किसी एक वक्त में ये फैसला कर लिया कि हम तुमारे अंदर आग लगाएंगे फिर तुम्हें जहन्नों में भी पना नहीं मिलेगी तुमारे तुमको तोड़ना कोई बड़ी बात नहीं है हम सिर्फ अच्छे हमसाए होने का सबूत दे रहें का लिहास कर रहें जो तुम मरकतें कर रहें हम तुम्हें गोर से देख रहें मुसल्मान की गेरत को मतलल का रो कि जब हम फैसला कर लें एक दफ़ा तो फिर तुम से मुलकाद प्र पानी पत के मैदान महीं होगी हमारी अगर यह पाकिस्तान का हामी उनासर है पाकिस्तान का तो लाहामी उनासर है यह अपने प्र राव थेड्स टू पाकिस्तान पार्ट सिक्स एपिसोड जो है वो अपने मुलाइजा की हमने इस एपिसोड में एक और आल परस्पेक्टिव डिसकस किया पाकिस्तान जिन खच्छात का शिकार है इस वक्त अमेरिका और सी आई ए और रॉ की जाने से अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजेगा अलाहाफ़